नमश्कार मित्रों, मैं डॉक्तर वर्म गोयल जंडो आयूरवेदिक्चे कित साले सेक्टर 14 सोनीपत से बोल रहा हूँ मित्रों, आपने देखा है महिलाओं के घरेलू कामों की वज़े से या जो व्यक्ति मेहनत का काम अधी करते हैं और आवी जुकने वाला काम अधी करते हैं उन्हें कमरदर्द की समस्याएं हो जाती है कमरदर्द की अधिकतर समस्याएं उन महिलाओं को होती हैं जो लगातार दो गंटे तक तीन गंटे तक गहरेलू काम या कोई रसोई घर में काम करती रहती है या फिर उन पुरुशों में अधिक होती है जो वजर उठाने से समंदित काम करते हैं जो 50 किलो तक वजर उठाते हैं या उस्ते अधिक वजर उठाते हैं या आगी जुटकर पूरा दिन काम करते रहते हैं अगर हम कमरदर्द से मुक्ति पाना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको अपने काम करने के तरीके को बदलना पड़ेगा महिलाओं को अगर कमर दर्द के समस्या रहती है तो उन्हें अपना घरेलों काम करते समय अपना पोश्चर सही रखना चाहिए यानि उन्हें किस तरह से खड़े रहना है किस तरह से बैठना है इन सब बातों का ध्यान रखना चाहिए उनकी कमर सीदी रहनी चाहिए और उन्हें बहुत देर तक आगे जुपने वाला काम नहीं करना चाहिए अगर महिलाओं को कमरदर्ग के समस्या किसी लुकोरिया की वज़े से हैं तो उन्हें अपना लुकोरिया का समाधान यानि सबेद पानी से समंदे समस्याओं का समाधान अवश्य करना चाहिए अगर महिलाओं की किसी भी तरह की कमरदर्ग की समस्याएं वजन उठाने की वज़े से हैं तो उन्हें जब तक उनका इलाज पूरा नहीं हो जाता है दो तिन किलो से अधिक वजन नहीं उठाना चाहिए मित्रों इसके लिए सबसे अच्छा उपाई ये होता है कि वो अपने कमर में कुछ ने कुछ इस तरीके से बांद कर रखे या कुछ कमर में पहनने वाली कुछ बैल्स होती है वो पहन कर रखे ताकि उन्हें किसी भी तरह के काम करने के दोरान दर्द ना हो और उनका रोग आगे ना बढ़े मित्रो इसके लिए हमने कुछ उष्डियों की भी खोज की है इसकी सबसे अच्छी उष्डी है दश मूला रिस्ट यह महिलाओं के साथ साथ पुरुष भी इसका सेवन अवश्य कर सकते हैं यह उष्डी आप 6 चमुच एक कप पानी सुबह शाम भोजन के बाद सेवन कर सकते हैं और इसके साथ एक आजूरमेदिक उष्डी है औस्ट्योपेन यह आप दो गोली सुबह दो गोली शाम को लेने से अपने कमरदर्द से मुक्ति पा सकते हैं लेकिन मित्रो किसी भी उष्डी का सेवन करने से पहले आप अपने वैद्द्य से अवश्य मिलें इस बारे में अगर कोई चर्चा करना चाहिए तो आप उससे सेक्टर 14 जंडो आयुरमेदिक चिकित सल्ले में भी मिल सकते हैं